कि हालो इस्टूडेंट्स वेल्कम टू पीप यार स्टडी साथियों जैसा कि आप जानते हर दिन साम को साथ वज़े से क्लाफ नाइन्थ की मैथ सुरू होती है तो आज भी आपकी क्लास सुरू हो चुकी है देखिए कुश्चन थोड़ा बड़ा है इसलिए कुश्चन और च सभी फटा फट सेशन को लाइक करके अपनी एटेंडेंस देंगे कौन-कौन जुड़ गया जैसे देखो साधिता यादो जी जुड़ चुकी है और परसनम भाना इनका बड़ा अजीब सा नाम है रोहित जुड़ गये हैं और बहुत से बच्चे जुड़ गये हैं पूजा समझने के बाद में फिर आप आगे बढ़नेंगे चलें पढ़ें फिर कुईस्चन क्या लिखा है देखो इदर साइड में वैसे आप सबी के पास बुक होगी तो बुक में तो आप लोग जानी रहो क्या करना है पढ़ना क्यूस्चन बस देखो क्या है किरा कि तिरभूज ABC और DBC एक ही आधार BC पर बने दो सम्दुबाहु तिरभूज इस प्रकार है यानि कहने का यह मतलब है इधर साइड फिगर आप लोग देखो चितर देखो क्या कह रहा है कह रहा कि जो तिरभूज है ABC मतलब यह बड़ा वाला पूरा तिरभूज और BDC यह जो छोटा वाला बीच में बन रहा है यह दोनों तिरभूज एक ही आधार यानि कि सेम आधार पर बने हैं और वह आधार कौन सा है भाई वह बेस है आपका BC चुकि देखो यह तिरभूज जो बन रहे हैं दोनों वह BC पर ही दो बन रहे हैं ना असुतोष कुमार तुमको पढ़ना एक नहीं पढ़ना है तो चुप चाप पढ़ लो चलो आगे देखो क्या कहता है ध्यान दीजिए इधर साइड में आपको कुश्चन दिखा रहा हूं यह देखो कहरा कि A और D भूजा BC के एक ही और इस्तित हैं A और D जो है वह भूजा BC के एक ही और इस्तित हैं इसका मतलब समझो य A और D भूजा BC के एक ही और इस्तित हैं यानि जो बिंदू है A और D यह भूजा आपकी है BC इसके एक ही और इस्तित है मतलब दोनों एक ही साइड तो है ना हां दोनों एक ही साइड है ना चलो देखो आगे कुश्चन क्या कहता है हम एक बार कुश्चन देखेंगे फिर एक तेको बिन्दू K peper प्रतिश SC करती है एडी को बढ़ाया जाए झाल देखो यहांपे दिखा आपको दिखाया भी गया है न इडी इसको बढ़ाया जाने मतलब नीचे को तो बिन्दू K peper प्रतिशे स्ब्रिद्ज कर रही है बा ACT समझ में यही कह रहा था बस Newton इतना ही है तो पूछ रहा इसमें परफाइए मतलब दिखाइए यानि कि सिद्ध कीजिए अब क्या क्या सिंध's करना यहाँ से देखो ध्यान से क्या थुल सुभ्य करना ध्यान दो užडोकि जो भी है ठीक है क्या क्या प्रूब करना है ध्यान दीजिए ABD congruence to ACD मतलब तिर्भुज ABD जो है वो ACD के सरवांगसम है यहाँ पर फिगर देखो फिगर मैंने थोड़ा दूर बनाया है ABD मतलब यह तिर्भुज जहां मैं हाथ रखा हूँ ध्यान दो यह ट्रेंगल जहां मैं हाथ रखा हूँ ABD कहरा है यह congruence है सरवांगसम है ACD के ACD मतलब यह तिर्भुज और यह तिर्भुज हमें congruence सिद्ध करना है सरवांगसम सिद्ध करना है ठीक है सिवां पंचाल जी कुछ समझ में आ रहा है चलिए अब ध्यान दो अब ध्यान दो क्या करना है सबसे पहले हमें सिर्फ एक लेके चलना है तो congruence का rule तो आप लोग जानते हो पहले आप यह बताओ किताब है सबके पास कक्छानों की NCRT book जिनके पास है जल्दी से यस बोलो फटा फट सबके पास book है ना बुक है ना सबके पास असुतोस कुमार तुमारा तो सब सही है बस तुम चुपचा पढ़ लो अच्छा है चलो चले सबी के पास book है ना देखो अब हम इसको प्रूब करेंगे कैसे देखो जो जो दिया सबसे पहले हम वो लेके चलेंगे अब दिया क्या क्या है यह देखो द्यान दो एक तिरभूज हमें दिया है जो कि आपके सामने दिखे रहा उधर हम ट्राइंगल पर चलेंगे ठीक है फिगर देखो question जाने दो बुक है ना सबके पास चलो ठीक है आप सभी book में अपने question देखना question मने पढ़ दिया अब हम इसको हल करेंगे solution करेंगे ठीक है लिखो तिरभूज a b d a b d इस तिरभूज में solution यहां से start होता लिखो हल लिखो तिरभूज a b d और एक दूसरा तिरभूज लोगे a c d a c d a c d मतलब यह तिरभूज और यह तिरभूज में लिखो तिरभूज a c d में इन दिरभूज को हम लेके क्या करेंगे इनको kangarooan सिद्ध भी करना है इनी दोनों को हमें सरवांगसम भी करना है देखो अब इसमें हम ध्यान से देखें कि हमें कुछ बराबर दिया है कुछ बराबर है कुछ बराबर हो सकता है वही सब दिखा कि तभी तो सरवांगसम सिद्ध करेंगे न तो आप अगर ध्यान से देखो बच्चा तो इसमें एबी वराबर एसी दिया है अब कहोगे काहे को एबी एसी काहे दिया है देखो ध्यान दो बच्चा एबी एसी इसलिए दिया है क्योंकि ये सम्दुबाहुति रभूज है पहले ही चित्र में कहा है न क्या है ये सम्दुबाहुति रभूज है है न तो आप क्या लिखोगे को कि ठीक है कि चलो आगे चले आप नंबर पर संपर करिए बाद में डिश्टरब मत करिए बस प्लीज अब बिलकुल बिलकुल ठीक है चलो आगे बढ़ते हैं थोड़ा सा में टाइम दीजिएगा क्योंकि हमें कुछ और भी चीजें यहां पर देखनी है जो लोग आपको डिश यह कही बात को बार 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 लिखा करते हैं तो उनको मुझे कुछ देर के लिए बलाकवी करना पड़ता है मतलब थोड़ा देर के लिए चलो इतना आप समझ गें जो दिया वो मैंने लिख दिया आप ध्यान देना क्या करना उसको देखो अच्छा चल रहा है ना कोई दिक्कत तो नहीं न चलो A, B, A, C बराबर है यह दिया है पहले से दिया था अल्रेडी यहां पर एक और चीज बराबर है वो का है D, B, बराबर है D, C, K देखो कैसे D, B, बराबर है D, C, K अब D, B, D, C कहा है D, B, D, C कहा है? भाई देखो D, B यह है न चाहे B, D, B बोलो, चाहे D, B बोलो और D, C, यह है यह दोनो बराबर हैं क्यों? क्यों बराबर हैं? क्यों कि सवाल में कहा है कि दोनों क्या है पर बने दो संदुभाहुतिरभूज है भाई कोईश्टन में आल रेड़ी कहा है कि दोनों सम्दुवाहूं तिरफ भूजाएं बच्चा इसका मतलब ये ये क्या है बराबर है और ये ये आपस में बराबर है ठीक है कि सही चल रहा है ना कि कुछ दिक्कात हो रही बाई किसी को बताए कि सभी बच्चे बताओ कि अच्छा तो तुम परचार करने आई हो तो तुमको मैं इसलिए तो बिदा कर रहा हूं ना चलो ठीक है गुड़ कि डोल मजीराक साथ गाना घाने वाले आने बढ़ते आंके और पढ़ने वाले आते बच्चे ना चलो यह हो गया हाँ यह काहे को बराबर है कोई टक में लिख लो यह भी दिया है गिबन लिख लो धिया है कि कि इतना हो गया बात खतम दो चीजें हमें क्या हो गई दो THE weekly हो गई अभी लेकिन इतने इसके लिए हमें और भी कुछ चीजें चाहिए तब हम इनको सरबांग समसिद्र कर सकते हैं और वह कौन सी चीज है देखो आगे आगे इसमें हमें काम कर सकते हैं बच्चा अगर हम देखें एडी तो इस तिरभुज में यानि यह जो एडी भी है या फिर बीडी ए और यह सी डी ए जो इधर वाला है इन दोनों में कॉमन है डी कॉमन है की नहीं भाई एडी और एसी डी इन दोनों में एडी आता है ना दोनों में A D का यूज है ना, तो दोनों क्या है ये दोनों बराबर है न प्राबर है लिखो A D इक्त्वर E D अबराबर काल यह है? बराबर कियुं है? आइ कोई च्रक में लिखो रीजन लिखो कॉमन हिंदी में लिखेंगे उभायनिस्ट कॉमन को हिंदी में उभायनिस्ट बोलते हैं बहुत ही कटिन होता हिंदी इंगली साफान है इतना समझ में आया ना पिंकी सिंग ठाकुर जी कोई दिक्कत नहीं ना नो प्राब्लम चलिए किरन मौड़ा जी बिल्कुल राइट चल देखो अब क्या है यह बुझा यह बुझा यह बुझा बराबर हो गई तीन बुझा बराबर हो गई बच्चा क्या हो गई यह कंग्रेंस हो गए कंग्रेंस हो गए ना क्या लिखो गया अब अब लिखो अता हां कि ट्राइंगल एवी डी कंग्रेंस टू यानि कि सम हो गए क्यों हो गए रीजन लिख लो को इस्टग में बाई एस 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 रूल मतलब साइड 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 सम क्या बोलते हैं उसे सर्भांग सम नियम से है ना दिनेश मिस्रा जी बताइए समझ में आ रहा ना ठिक है लिख लिया हो गया ना इतना यानि अब हमारा जो पहला क सब्सक्राइब हो गया जल्दी से देख लो इसको तीस सिकेंड के अंदर देख लो फिर मैं इसको हटाऊंगा स्क्रेन से फिर मैं दूसरा करूंगा चुकि एक्सरसाइज सेवन पॉइंट जो थ्री है ना बच्चा इसमें पहले कुश्चन में चार पार्ट हैं तो चारों पार्ट हमें अलग-अलग हल करने हैं ना इसमें से मैंने पहला कर दिया इधर साइड कुश्चन देख लो कुश्चन देख लो बच्चा यह देखो इधर साइड को कुश्चन दिख रहा पूरा देख लो मुथ हैं देखो यहां पर कोईश्चन विए थो यह पूरत कुष्चन है था तो इसमें के यह干ोतक हो गया ता फास्ट नब हो गया अब हमें और कर न है ना बलबीर जी आ रहा समझ में बलबीर मीना पहले दिन जुड़े हो ना बच्चा तो रेगुलर क्लास देखोगे तो आएगा बाबू ठीक है हर दिन देखोगे तब भी आएगा एक दिन में नहीं आएगा चलो यह हो गया अब हम इसको एरेज करेंगे इसको रफ कर सब्सक्राणा समझ में आएगा क्योंकि बुक्से क्या है न आप कुश्चन को बार बार पढ़ सकते हो को है कोई भी सवाल अगर आपको नहीं आरा आप उसे बार बार पढ़ो बार बार पढ़ो जितनी बार पढ़ोगे बहुत सारी चीज़ें आपको उसमें से मिलेंगी चलो अगला क्या करना है क्विश्टन एक बार फिर से देख लो एक नजर में कि कह रहा कि कि ABP को ACP के सरवांगसम सिद्ध करना है किसको किसको ए ए बी पी यहीं तो है ना हाँ ABP यानि यह तिर्भूज पूरा पूरा जो सीधा इधर दिख रहा है इसको ACP के का इंगुरियंस सिद्ध करना है ACP यानि यह तिर्भूज और यह तिर्भूज हमें क्या करना आपका इंगुरियंस करना है ठीक है ध्यान से देखो बहुत ही मांदारी से देखना तभी समझ में आए का बच्चा चलो देखो अब क्या-क्या दिया है लिखो लिखो तिर्भूज ABP और जो इंग्लिस मीडिय हम वाले स्टूडेंट हैं वो लोग ऐसे लिखेंगे इन ट्राइंगल ABP and ACP इन ट्राइंगल ABP and ACP जो बच्चे हिंदी में वो लोग लिखेंगे तिर्भूज ABP यानि यह ABP और तिर्भूज ACP में देखो इसमें क्या बराबर दिया है क्या बराबर हम कर सकते हैं वो इसमें अगर देखो और यहां पर सलूशन करो चित्र देखके यहां पर सलूशन करो कुईस्चन से कोई मतलब नहीं कुईस्चन पीछे है चलो इसमें अगर आप देखो तो ABAC की बराबर दिया है वह यह क्योंकि इसमें पूरा यूज हो रहा है यह पूरा फूल नहीं करना है ठीक है जिन बच्चों की आज पहली कलास है वह चैनल सब्सक्राइब जरूर कर लें और रेगुलर देखेंगे उनको पक्का आएगा ठीक है मनी सुपाध्या जी बिरिजी कांत मिस्रा और धंसा पासवान जी सब को आएगा सब को आएगा लेकिन रेगुलर कल अब ही हम लोगोंने क्या। किया था यह बीडी ऑर एसी डी अभी हुआ हमने यह यह तिर्भूज और ही यह तिरभूज सारवांक समसिद्धा किया है किया है तो उसका भी तो कुछ उप्रूज करेंगा ना इसमें क्या करोंगे लिखो triangle यह निजि यह बी एप यह देखो बी ए पी मतलब यह कौन जो है आपस में बराबर है क्यों बराबर है क्योंकि जो बीच वाली लाइन है इसको समद्धिभाजित कर रही नए आदे-आदे बाट रही न तो क्या लिख पाओगे तुम लिखो जल्दी से यहां पर लिखो एंगल रुखो एक ओमार कर ले ले दूसरा भाई ये कुछ गड़ बढ़ चल रहा है बी एपी एककोल सी एपी लिखो चलो फटा फट लिखो भाई अच्छा समझ में आ रहा देखो इनको मैं एक मनी सुपाद ध्याया है इनको मैं आज से हटा दूँ थोड़ा देर के लिए हां देखो लिखो लिखो फट से लिखो क्या क्या मैंने जो कहा वही एंगल तो आपको लिखना न बच्चा कौन कौन सा लिखना है ये ये दोने क्या हो जाएगा या तुम लोग को दो दिखी रहा C.A.P. बोलो चाहे चाहे A.C.P. बोलो मतलब वही हुआ C.A.P. ये दोनों बराबर हैं आप देखो बराबर क्यूं है बराबर क्यूं है देखो ध्यान दो आर नाम पर मत जाओ काम पर हो चलो अब हमें दो चीज तो और वो क्यूं देखो यह क्यों बराबर हुआ इसका रीजन भी लिख लो आप लोग वाई सीपी सीटी लिखो वाई सीपी सीटी मतलब किस पर लगता है पाता है आपको जो दो तिर्बुच सरवांगसम होते हैं उन्हीं पर सीपी सीटी लगता है उनके संगत कौन संगत देखो यह सीपी सीटी से हो गया रीजन में और ज्यादा लिखना चाहो तो लिख लो क्योंकि पहले ही ऊपर हम सिद्ध कर चुके हैं फैस्ट में हमने क्या प्रूफ किया था अभी अभी मनें सिद्ध किया था ABD का एंग्रुएंस है ACD के तो भाई अगर यह दोनों मतलब जो बीच वाली एक परकार से बोले रेखा है AP यह भी भाजित कर रही ना मतलब को आधाधा बाट रही ना पार्ट पार्ट में तो दोनों इसलिए क्या यह बराबर हैं इसमें की जोर बराबर है वो का बराबर है ध्यान दो अगर हम बात करें ABP यह ABP और ACP की तो यह ABP दोनों में है ना अगर हम ABP और ACP देखें ABP तो AP दोनों में है ना दोनों तिरभूज में आ रही ना तो क्या करोगे आप इसे लिख सकते हो बच्चा AP इककोल AP लिख सकते हो ना क्यूं लिख सकते हो हा रीजन लिखो common है क्यूं भाई common है ना दोनों में दोनों में common है तो हम बराबर लिख सकते हैं लिखो common है हो गया ये भी खतम क्यूं हमें मिल गया तीन चीजे मिल गई बस अब नीचे लिखो देखो ये भुजा बरबर ये कॉन बरबर ये भुजा बरबर अब नीचे लिखो अतअ 마 ये जो इंगलिस मीडियम वाले बच्चे हैं वो लोग लिख सकते हैं क्या बोलते हैं उसे ऐसे चिन्द बनाके ना सो दियर्फोर अपना लेंगोज में लिख लो चलो मैं हिंदी में पढ़ाता हूं लिखो आप लोग कि अर्टेंगल ए बीपी केंगुरेंश टू ए सी पी देखो केंगुरेंश टू का मतलब सरवांगसम का चिन्हा लगाना है बस बाकी कुछ नहीं करना है ठीक है यह हो गया और रीजन लिखो गए बाई देखो यस एस है ना यस एस रूल यानि साइड एंगल साइड रूल से यह भी क्या हो गया का इंगुरेंस हो गया जल्दी से इसको देख लो आपके सामने कुछ सिकेंड के लिए कुश्चन दिखेंगे उसके बाद फिर हम इसको करके आगे बढ़ेंगे आप लोग इसका स्क्रीन साट ले लो ठीक है भाई बलबीर मीना इंगलीस मीडियम में बच्चों के लिए होती है हाँ लेकिन हमारी कोशिस होती है कि इंगलीस मीडियम वाले बच्चे भी इसको समझ सकें इसलिए हम हर एक परकार का वर्ड यहां पर इंगलीस में यूज करते हैं ठीक है देखिए किरन मौर्या बिल्कुल सेंटेंस राइट इन्होंने लिखा है ना नीचे लिख लो ऐसे ही बाई एस एस नहीं होगा एस एस होगा किरन मौर्या जी आपने दूसरे वाले में थोड़ा सा मिश्टिक किया है यह एस एस द्वारा जो है केंगुरेंट हुआ है हाँ फैस्ट वाला एस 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 से हुआ था चलो तो अब हम दो कुईस्टन कर चुके हैं अब हम एक बार फिर से कुईस्टन पर आते हैं इधर साइड देखो सवाल अभी तक तो हम आपको दिखा रहे थे फिगर उधर ना अब इधर आ जाओ इधर साइड में आ जाओ कुईस्टन देखो क्या कह रहा है लाइट जला दूसरा वाला जो है ये ये भी मैंने कर लिया तीसरा वाला देखो क्या कह रहा है एपी कौण ए और डी दोनों को समदुभाजित करता है मतलब समझ रहे हैं इसमें तीन और एक पार्ट और है उसको मैंने नहीं लिखा है अब हमें सिद्ध करना है कि जो एपी है वो कौण कि ए और डी दोनों को by set कर रहा है मतलब फिगर पे चलो आप फिगर पे चलो कि देखो यहांपे यह जो रेखा एपी है एपी जो बीच बीच से गई zijn इसको मैं पुरूब करना है कि ये एंगल a nd डी डोनों को बचिट कर रहा है दोनों को सम्दूभाजित करता है यह हमें क्या करना प्रूब करना तीसरे में चलो तो इसको आप लोग लिख लिए हम इसको इरेज करके उस पर बढ़ेंगे ठीक है उदय सिंग बिल्कुल हिंदी मीडियम में ही पढ़ाएंगे मुझे पता है कि अधिकांस बच्चे सब हिंदी मीड में से हैं और मुझे ज्यादा नाम तो नहीं याद लेकिन कई बच्चे हैं जो इंगलिस मीडियम से हैं सीबिस्टी वाले हैं तो वह भी समझ सकते हैं चलो अब अब थाड़ पर चलते हैं ध्याद देना अग Рओध क्या है या बगधा रूमभी कहानी लिखे दियो यार कुर लीसरी यमनलते देखो अभी जवने प्रूब किया है उनी को ले करके हम क्या करेंगेalon ठीक है न भाई चलो ध्यान कांण दो थार्ड पार्ट लिखो आप लोग कुश्चन तो देखी रहे हैं एक बार फिर से देखो धब कुश्चन था कि तिर्भूज अबसी और डी-बी सी एक ही आधार और बीसी पर बने दो समदु बाहु तिर्भूज इस प्रकार से हैं कि A और D भूजा B C के एक ही और इस्थित हैं यदि A D बढ़ाने पर B C को बिंदू P पर पतिछे दित करें मतलब वही बाइसेक्ट करें बोलते हैं तो दर्साइए दिखाईए यानि कि प्रूब कीजिए ट्रेंगल A, B, D गैंगुरेंट 2, A, C, D तिरभूज A, B, D सरबांगसम है A, C, D के तिरभूज A, B, P सरबांगसम है A, C, P के ये दो मैंने कर दिया ये प्रूब हो गया तीसरा क्या कह रहा है देखो वाई तीसरा भी एक है ये भी हमें प्रूब करना है कि A, P, C, A और D दोनों को सम्दुभाजित करता है अब हम थाड़ वाला प्रूब करेंगे इधर साइड चलो ठीक है चलो चितर की तरफ चलते हैं, फिगर की तरफ चलते हैं, ध्यान दो अब ध्यान दो हाँ, अब क्या लिखोगे देखो हम सिद्ध कर चुके हैं, क्या क्या थाड़ वाले में लिखो, I have already proved हम सिद्ध कर चुके हैं, क्या क्या सिद्ध कर चुके हैं, लिखो एंगल वी एपी, एंगल वी एपी, एकल सी एपी, सी एपी, देखो, ये दोनों एंगल ऐसे क्यूं हैं, अब बताओ चलो अभी अभी मैंने सिद्ध देखिया पीछे, इसको बताने जरूरत ही नहीं है, अब हमें क्या करना है, एपी, लिखो एपी, कॉन एकल संद्ध्र नहीं है करता है, लिखो ये हमें शिद्ध करना है, ठीक है, एपी, कामा लगा दो, कोन एकल संद्ध्र नहीं है, इसको इंगलिस में लिख लो जादा अच्छा रहेगा, एपी, पाइसेut एणल ए, तोड़ा छोटा हो जाएगा थिखा है हिंदी मीडियो मोले अपना लिख लेंगे हिंदी में AP byset angle A ठीक है यह हो गया इसमें तो कुछ ज़्यादा करना है नहीं मैं ने लिख दिया अब आगे देखो इसमें क्या क्या करोगे हमें दो तिर्भूज ले करके इनको हल करना है कौन-कौन एक तो BDP BDP यानि नीचे वाले में आ जाओ मतलब देखो जो नीचे दो तिर्भूज बने थे इनको ले करके हम क्या करेंगे इनको प्रूब कर देंगे BDP या फिर आप ऐसे बोलो BPD ठीक है तो लिखो तिर्भूज BDP तिर्भूज BDP और दूसरा कौन सा तिर्भूज है उसके साइड में देखो बगल में देखो इदर साइड में क्या है ये CPD या CDP है न तो लिखो लिखो जल्दी लिखो CDP से चलो CDP से तिर्भूज CDP से आगे देखो क्या होगा ये ठीक है अगर यहाँ पे ध्यान दो तो दो साइडे बराबर है ये B, D, C, D के बराबर है ना भाई है ना बराबर बिल्कुल छोटू जी बिल्कुल बेरी गुड देखो कुछ बच्चे बहुत मेहनत कर रहे है B, D, C, D के बच्चा देखो B, D, C, D के इक्वल क्यों है चुकि पहले दिया है ये दोनों सम्दुबाव तो तो दो साइड इक्वल होंगी ये दिया है इसके अलावा इसमें और भी दिया है क्या दिया है अगर हम ये और ये तिर भुज लें तो बीच वाली ये डीपी जो भुजा ये भी दोनों में कॉमन है दोनों में कॉमन है ना तो आप लिखोगे D, P, E, Q, D, P भाई ये D, P, E, Q, D, P, क्यों है देखो ध्यान दो मिस्टर आसुतोस कुमार पढ़ लो पिंकी के पीछे मत पढ़ो यह तो गडबड हो जाएगा चलो यह हो गया आप इतने में तो यह कुछ होगा ही नहीं जब तक कम से कम तीन दी जानना निकले है ना बीडी कäल सी ली कॉतारा भाई सोनी जी बहुल बहुत अच्छे चलिए आगे इसमें हम एक काम और कर सकते हैं बी इपी को सी पी के बराबर कर सकते हैं बाई सिम्पल सा नीचे दिया यह बीपी जो है की बड़ाबर रें है क्यूं बाराबर पर चुकि जो बी है वह वो के नो कई स्थाइब क्या लिखो तो two बाइ सीपी सीटी थीक है तो रहाँ है जूद इसके पहले का है हम लोग यह ट्रीयंगल और ए कर चुके हैं इसके पहले हमने इसमें ट्रींगल को सिद्ध किया है तो आप लोग क्या करोगे अगर एपीबी और एसीपी ले लो तब भी इनमें काइंग्रुएंस वाले रूल से मैंने इनको सिद्ध कर दिया था तो यह दोनों बराबर हो जाएंगी क्योंकि कि यह क्रिस्पांडिंग साइड हैं है ना एक रिजने भी हो जाया कि विंदुक पीजो है वो संदू मध्य बिंदु है लेकिन सबसे अचारी जैन यजिन होगा कि हमने अभी-धी दोनों को सर्बांगसम सिद्ध किया था तो करस्पांडिंग साइड हो जएंगे एक्वल ठीक तब तो फिर जो कह रहा था बिन्दू करने को तो होई गया अगर कोई दो त्रेपूज सर्वांग सम्सिद्ध हो गए तब तो जो निकालना था कि बिन्दू जो है उसको सर्वांग सम्दुभाजित करता वो तो प्रूब हो जाएगा टूमेटिक लिखो को आता है कोनकॉन सा ट्रेंगल था भई अ कौन कोन ने लिया था ये दोनो भी डी बी कांग्रियंज do Sydney यानी यह तो दोनों तरबूज क्या हो गये सर्भांक सम शिपत्धो हो गये दब आप लिख सकते नीचे हिंदी में इपी tillthe आरे ऑं ए L – D को समद्यु भाजित करता है ठीके बिंदु्व ड को समद्यु भाजित करता है ठीक है लिख दो जल्दी से लिख लो फट से उसके बाद चलो उतारो कि हो गया ना हो जल्दी करो फट साले को हो गया इसके उपर जो ए वाला था उसका उपर ही वैं करा दिया वो ऊपर ही हो गया था ठीक है कि अगर सीपी सीटी का मतलब नहीं आता गयत्री परसाथ जी तो बच्चा पीछे का कलास देखो ना यार तुम पीछे का कलास नहीं देखोगे तो नहीं समझ में आएगा जो इस्टूडेंट पीछे की कलास अभी तक नहीं देखे वो जरूर देखे तब ही समझ में आएगा नहीं तो समझ में नहीं आएगा ठीक है तो यह आपका हो गया इसमें का जो सारा पार्ट था वो हो गया अभी इसमें एक पार्ट और है वो भी मैं करवाओंगा इसको आप जल्दी सेimir कि लिखे ने एक बार थोड़ा सा और यहां पे आप लोग क्लियर कर लो हमें दो बिंदू को सिद्ध करना था एक तो हमें यह सिद्ध करना था कि जो लेकिन जो बिंदू डी है इसको दिखाने के लिए इतना बड़ा पर्खिदिया करना पड़ा और जब हमने इन दोनों को कांगुरेंस कर दिया इन दोनों छोटके तिर्भुज को तो सिद्ध हो गया कि ये इसको क्या कर रहा है बीच वाली रेखा जो है सम्धिभाजित कर रही है तो इसके दोनों रीजन यहां पर हो गए पुरा अब का करना है भाई फिर से हम कुष्टन पर चलेंगे कुष्टन द लोगों ऐसे कि धीर सिंग कुष्वाहा भाई पीछे जो नहीं समझ मैं उसे कमेंट कर रहा है एक पार्ट और है करवाओं कि न करवाओं कर लोगे आप लोग बहुत आसान है वो कह रहा कि एपी रेखाखंड बीसी का लंब सम्धिभाजित है बस यही करना है एपी बीसी का लंब समदिभाजक है यानि यहां पर देखो जो एपी है वो बीसी का लंब समदिभाजक आइसको सिध्ध करना वैसे है तो वह दिख रा है अरे जैसे ऐसे देख लो यह मालो भीसी है यही रेखा सीधी सीधी इस प्यार्द hu q alum fi लेकिन इसका लंब सम्दिभाजक उलको कहि लो टिक है अब मैं इदर क्विस्टन में से कुछ मिटाउंगा फिर मैं करवाऊंगा उसको या फिर यहीं कर लो ऊपर लिए कर लो अब ओम स्वासिंट लेकर बैठार करी इस पूत नहीं है ले लो फिना वूक का समझ में कम आएगा आएगा तो समझ मैं चुकि लेकिन उतना अच्छा नहीं समझ में आएगा किताब रहती तो दूसरी बात रहती फोर पार्ट लिखो फोर पार्ट लिखो सबी बच्चे लिखो जल्दी से कह रहा कि AP रेखा खंड BC का समझ भाजक है यह कुश्चन है AP रेखा खंड BC का लंब समझ भाजक है समझ भाजक का मतलब भी सेक्टर है ना मतलब जो बीच बीच से डिवाइड करता है अब फिगर देखो और यह कुश्चन का पार्ट देखो चार बस पाकी और कुश्चन नहीं देखना है क्या करना है चलो द्यान से आप लोग इसे लिख लो उसके बाद फिर हम लोग आगे चलते हैं देखो यह जो BC है उसको AP लंब समझ भाजक करता है यह हमें सिद्ध करके दिखाना है लिख लिए है जल्दी करो चलो लिखो फट से अब देखो इसमें दो ट्राइंगल है एक ABP और अभी अभी मैंने सरवांगसम सिद्ध किया था ACP ABP और ACP इसी को अगर हम लें दोनों तिर्भूज एक ABP और ACP तो इसमें AP कॉमन आता था बीचों बीच में है ना तो हम इने दोनों को ले करके क्या करेंगे इसको दिखाएंगे दिखो और हम इसको सरवांगसम पहले ही सिद्ध कर चुके हैं आप लिखो चुकी ट्रेंगल ए पी बी है ना ए पी बी वसे ए बी पी लिखो ज़्यादा अच्छा रहेगा ए पी बी तोड़ा सा गड़बर लग रहा है ABP और ट्रेंगल ये इसके बगल वाला जो है ACP से या फिर में चाहे जो भी लिख लो ये दोनों को लेकिन हम पहले से आरेड़ी कंग्रियांस सिद्ध कर चुके हैं सरवांगसम सिद्ध कर चुके हैं तो इसको लिखना थोड़ा सा गड़बर लग रहा है ये फिर मतलब अलग हो जाएगा लिखो चुकि ABP कंग्रियांस टू ACP यह हम पहले से कर चुके हैं अभी देखो दूसरा तीसरा पार्ट किया था उसमें किया था ना इसको कि और करके दिखाया था पहले से दिखाया था आप सभी को CPCT ने पढ़ाया है जिसमें आप लोग पढ़े हैं कि जो करस्पांडिंग साइड होती हैं किसी वी दो का यंज्डियर्न ट्रैंगल की वो करस्पंडिंग सरी को लोती है करस्पंडिंग अंगल बिखर आपने सीखा है तो पिर इसका जो अगला पार्ट है उसको सिद्ध करना बहुत ही इजी है लिखो जल्दी लिखो चलो यहां पर अब आप लिख सकते हो एंगल देखो यहां पर जो एंगल है बी पी डी बी पी और डी यह एंगल और दूसरा एंगल इसमें है सी पी डी यह दोनों बराबर होगा कौन है अरेश बगल वखाल वाला डी यानी ये एंगल और ये इंगल भाई सा से बात है बराबर होगा तो आप लिखो यहां पर कि अबी पीडी इक्वल एंगल सी पीडी लिख लो इतना जल्दी से चलो यह बराबर कहें लिए होगा क्यूं होगा रीजन क्या है बाई सीपी सीटी चुकि इसके पहले हमें दोनों को कांग्रुएंस भी सिद्ध कर चुके ह पार्ट जब मैंने किया था ना तो आप लिखो यहां ब्रेकट में रिजन लिखो बाई सीपी सीटी सीपी सीटी जो बच्चे नहीं पढ़े हैं वह जरूर देख लें बीडियो पीछे पढ़ाया गया है नहीं तो यह समझ में नहीं आएगा कि जहां भी होता बाई सीपी सी सीटी लिखे तो इसका मतलब अगर आपको सीटी सीटी नहीं आता है तो आपके समझ में पक्का नहीं आएगा इसलिए आप पीछे के जो पार्ट है उनको देखिए जितना पीछे पढ़ा दिया गया उनको देखिए ठीक है अब इसमें हम एक काम कर सकते हैं देखो हम सभी जानते हैं कि जो linear बना रहें कौन-कौन यह सिधा फिदा लाइन अगर हम देखें तो क्या linear बना रहा यानि BPD और क्योंकि दोनों एक ही रेखा पर बने हुए कोण है linear पेयर यानी रखी की कुम बनाते हैं तो आप लिखोगे एंगल बीपीडी प्लस एंगल सीपीडी सीपीडी इक्वल एक्वास्टीयंस यह परमिये है आपको पता है कि नहीं देखा आपने नहीं जो क्यों लिनियर पेयर होते हैं यह लिनियर पेयर अल्टरनेट एंगल इंटीरियर एंगल इक्स्टीरियर एंगल यह सब बेसिक लिखो बाइया के लिखो बाया गया तुप पढ़ाया गया अगर आपने नहीं देखा है तो यहाँ पर समझ में आएागा यह लीनियर पेयर क्या है इसमें रीजन लिखो ऐसा क्यूं हुआ लिखो वाई-Linear पेयर यह फिल लिख्टव बस ठीक है कि यहिए नियर पैर हिंदी में लिख सो रिखक मोंद थिक है रेंख कियोंग मैं बनाते हैं कि वह राबर है मैं फर आप एक काम कर सकते हो आँ एक काम यह कर सकते हो पहले तो इसको मिटा दो बचात मे Sole जो नीचे लिखा गया है अब यह कैसे आया है, दूसरे के सांधा से आया था, वो कैसे आया था, हमने सरबांग समसिद्ध किया था, तो यहाँ पे हम देख रहे हैं कि जो BPD है वो CPD के बराबर है तो हम यह BPD के जगा पे CPD लिख सकते हैं लिख सकते हैं कि नहीं चुकि यह दोनों कोण बराबर हैं तो हम एक काम करेंगे इसकी जगा पे हम CPD लिख देंगे चुकि यह दोनों बराबर हैं तो आप यहां लिखोगे एंगल CPD प्लस एंगल CPD इक्वाल 180 और भाई जब इन दोनों को जोड़ोगे तो टू एंगल CPD इक्वाल 180 आएगा ठीक है यह इतना हो जाएगा यहां से जब आप फाइनल में CPD निकालोगे तो 180 अपान 2 आएगा और इसको अगर हम एक इस्टेप और आगे बढ़ाएंगे तो जो CPD हो 90 आज़ाएगा है ना कितना आ गया 90 टिग्री आ गया ना और हमें क्या करना था हमें यही तो सिद्ध करना था बच्चा कि जो यह AP है वो इसको क्या कर रही है मतलब लंबव़त बिभाजित कर रही है क्या करता था बीसी को लंब समदुभाजक है लंब समदुभाजक का मतलब 90 का कोण बनाए तब ही होता है अब इसका मतलब यह नहीं होता जैसे यह रेखा इस पर मैंने ऐसे खिंद दिया तो कजो यह लंब सम्दुभाजा की यह नहीं है वो सीधा-सीधा होनी चाहिए सीधा होगी तो 90 का कोण बनाएगी और हमने क्या किया 90 का कोण यह बना रहा मैंने प्रूब करके दिखा दिया अता यह भी क्या हो गया इसके जितने भी पार्ट थे वो सब हो गये फ़ोर पार्ट क्यू coverage फिर से इधर देख लो एक बार ये खू इसमें 4 पार्ट थे चारहों मैंने करभा दिये कुईश्चन देखो आप लोग क्या दिख रहा है एक बार फिर से मैं जल्दी से पढ़ देता हूं उसके बाद कलास को खतम करेंगे देखो लिखा है तिरभूज A, B, C और D, B, C एक ही आधार B, C पर बने दो सम्दू बाहू तिरभूज इस प्रकार से हैं कि A और D भूजा B, C के एक ही और इस्थित हैं यदि A, D बढ़ाने पर B, C को P पर तिछे दित करें तो दर्साइए दिखाईए यानि प्रूब कीजिए A, B, D, A, C, D के सरवांगसम है A, B, P, A, C, P के सरवांगसम है और जो A, P है वो कौन A और D दोनों को सम्दूभाजित करता है इसमें एक ची अगर और कुछ जानना है तो बता सकते हैं आप पूच सकते हैं हाँ ठीक है भाई ये जो है क्या नाम है इनका मिस्टर मनी सुपाद्याय इनको मैंने एकदम से बंद कर दिया गया ये चलो तो आज की कलास अहीं पर खतम होती है अगर कोई आपके मन में सवाल है तो आप कमे जोटी बहुत-बहुत धन्यवाद आप लोग इस कलास को खूप सेर करिए जादा फ्यादा साथियों में सेर करिये अपने सापाटियों में खूप सेर करिये और लाइक करिए जिससे कि आपको सारी कलास से यूटूब पर मिल सके ठीक है और एक साथ पूरा कोर्स के लिए अ और एप के अंदर आप पूरा कोर्स एक सिस्टम से पाएंगे प्लस आप डाउट भी पूँच पाएंगे तो आज ही PBR Study एप प्ले इस्टोर से जरूर डाउनलोड करें कलास साम को साथ बज़े सुरू होती सभी बच्चे साथ बज़े जरूर आ जाया